SMT बोर्ड्स के लिए विशेष विचार। सतह या सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी के लिए विभिन्न प्रकार के विचार करने पड़ते हैं। वे हैं पीसीबी संबंधित विचार, सोल्डर मिश्र या एलॉय, फ्लक्स संबंधित विचार, प्रिंट प्रक्रिया संबंधित विचार, रीफ्लो प्रक्रिया संबंधित विचार। SMT बोर्ड्स के लिए विशेष विचार, पीसीबी संबंधित विचार, सतह की फिनिश या सरफेस फिनिश अथवा उसके अंतिम रूप के बारे में सोचना पीसीबी संबंधित एक महत्वपूर्ण बात है। सतह का अंतिम रूप उसके गीलेपन, भंडारण, प्लेनरिटी और लागत संबंधित मुद्दों के आधार पर चुना जाता है। उद्योग जगत में अधिकतर ऑर्गेनिक सोल्डरिंग के प्रिजर्वेटिव और मेटालिक सरफेस फिनिश उपलब्ध हैं। SMT बोर्ड्स के लिए विशेष विचार। सोल्डर मिश्र या एलॉय। सोल्डर पेस्ट मिश्र की एक विस्तृत श्रृंखला उद्योग जगत में उपलब्ध है। सोल्डर मिश्र का टिन चांदी तांबा यानी SNAGCU परिवार SMT निर्माण के लिए सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है। चुना गया गलन क्रांतिक या यूटेक्टिक और सीसा या लेड मुक्त सोल्डर मिश्र गैर खतरनाक, यंत्रवत विश्वसनीय, उष्ण यानी थर्मल थकान प्रतिरोधी, अच्छी तरह गीला होने लायक, अपेक्षाकृत कम तापमान पर पिघलने वाला और कई तरह के सीसा या लेड धारक और सीसा या लेड रहित सतह परतों के साथ संयोज्य होना चाहिए। SMT बोर्ड्स के लिए विशेष विचार। फ्लक्स पर विचार। जब फ्लक्स रसायन शास्त्र अनुकूल टिन सीसा या लेड रहित प्रौद्योगिकी का चयन करना हो तो आपको फ्लक्स के सक्रियण तापमान, गतिविधि स्तर, चुने हुए सीसा या लेड रहित मिश्र एलॉय के साथ अनुकूलता और सतह इंसुलेशन प्रतिरोध या SIR व इलेक्ट्रोमाइग्रेशन जैसे विश्वस्तता के गुणों पर विचार कर लेना चाहिए। SMT बोर्ड्स के लिए विशेष विचार। प्रिंट प्रक्रिया पर विचार। सीसा या लेड रहित को विशेष हैंडलिंग की आवश्यकता होती है। मुद्रण प्रक्रिया के विकास और पेस्ट की हैंडलिंग पर जरूर विचार किया जाना चाहिए। इनकी शेल्फ जीवन और भंडारण परिस्थितियां यूटेक्टिक यानी गलन क्रांतिक सोल्डर पेस्ट से अलग हो सकती हैं। इस तरह के मुद्दों से बचने के लिए यह आवश्यक है कि मुद्रण प्रक्रिया और पेस्ट के हैंडलिंग की विधि का सही तरीके से पालन किया जाए। SMT बोर्ड्स के लिए विशेष विचार। रिफ्लो यानी पुनः प्रवाह प्रक्रिया पर विचार। सीसा या लेड रहित सोल्डरिंग के लिए विचार करने योग्य सबसे महत्वपूर्ण पहलू है रिफ्लो यानी पुनः प्रवाह प्रक्रिया का विवरण और ऑप्टिमाइजेशन। सीसा या लेड रहित सोल्डरिंग की तुलना में पारंपरिक सोल्डरिंग की रिफ्लो प्रक्रिया विंडो अपेक्षाकृत व्यापक होती है।